नमस्कार दोस्तों, नाइन्थ लेसन के बारे में बात कर रहे थे, a walk through the fire, और उसके फर्स्ट पार्ट के रूप में हमने उसका वन थर्ड पार्ट देख लिया था, जिसमें लेखक जो था एक सैनिक था और एक भारतीय बूढ़े आदमी को बचाता है और अपनी गाड़ी में लिफ्ट देता है। तो आइए आगे शुरू करते हैं। वी सून रीच्ड, हम जल्दी ही पहुंच गए, हिज डेस्टिनेशन, उसके लक्ष्य पर। उसके लक्ष्य का तात्पर्य वो जहां जाना चाहता था हम उसी स्थान पर जल्दी ही पहुंच गए। वेयर अपॉन, इसके बाद में ही थैंक्ड मी, उसने मुझे धन्यवाद दिया। वंस अगेन, एक बार फिर से। बूढ़ा आदमी लेखक को फिर से एक बार धन्यवाद देता है। एंड सैड, और ये कहा, दैट की we would, he would return my handkerchief, कि वो मेरी रुमाल को लौटा देगा। आफ्टर, के बाद, इट हैड बीन क्लीन, जब वो उसे क्या कर देगा, साफ। तो उस बूढ़े आदमी ने कहा कि मैं आपकी ये जो रुमाल है जो मेरे खून से गंदी हो गई है, मैं इसे धोकर क्या कर दूंगा, आपको वापस लौटा दूंगा। नेक्स्ट टाइम, अगली बार वी मीट, जब हम क्या करेंगे, मिलेंगे। तो उसने कहा कि जब दोबारा मिलेंगे तब आपकी रुमाल में क्या कर दूंगा, लौटा दूंगा। I was about to ask, मैं पूछने ही वाला था, हिम उसे, हाउ ही प्रपोज्ड, कि उसने ऐसा क्यों सोचा या कैसे सोचा, to arrange our next meeting, कि हम अगली बार मिलने वाले हैं। लेखक उससे पूछना चाहता था कि तुम ऐसे कैसी व्यवस्था करोगे हाँ कि हम भविष्य में भी दोबारा मिलेंगे, ऐसा लेखक पूछने वाला था। When he didn't even know, जबकि उसे यह भी नहीं पता था, हु आई वाज, कि मैं था कौन, एंड विच पार्ट, और कौन से हिस्से में, of the huge sapper camp, उस बड़े से इंजीनियरिंग कैंप के, आई वाज इन में रह रहा था। उस बूढ़े आदमी को यह नहीं पता था मैं कौन हूँ, मेरा क्या नाम है और मैं उस कैंप के कौन से हिस्से में रहता हूँ, ये भी उसे नहीं पता था। But before I could begin, लेकिन इससे पहले कि मैं उसे प्रश्न पूछने के लिए शुरुआत करता, he had faded into night, वो क्या हो गया, अंधेरे में गायब हो गया। फेड का तात्पर्य होता है धुंधला हो जाना। तो लेखक उससे पूछना चाहता था कि तुमने कैसे आइडिया लगाया कि हम दोबारा भी मिलेंगे, लेकिन ऐसा पूछने से पहले ही वो वृद्ध आदमी क्या हो जाता है, अंधेरे में गायब हो जाता है। ए फ्यू वीक्स लेटर, कुछ ही सप्ताहों के बाद, माई पोस्टिंग, मेरी जो पोस्टिंग थी, came through to general headquarters, जो मुख्यालय था, मुख्य मुख्यालय, वहाँ पर मेरी क्या हो जाती है, पोस्टिंग हो जाती है। और वो मुख्यालय कहाँ था, एट न्यू दिल्ली, नई दिल्ली में। एंड द नाइट, और उस रात, बिफोर आई वाज, जब मैं ड्यू टू लीव, वहाँ से जाने वाला था, कंसाइडेड, ऐसा एक संयोग हुआ, विद द अराइवल, कि वहाँ पे पहुँचा, ऑफ फ्रेश सप्लाई, एक ताज़ा आपूर्ति।
Of Canadian canned beer, Canada में बनी हुई डिब्बेबंद बियर की, एट द कैंप, कहाँ पर, उस कैंप में। तो लेखक आपको ये बताना चाह रहा है कि जैसे आज उसकी पोस्टिंग का उसे ऑर्डर मिला है दिल्ली में, तो उसे दिल्ली में कल जाना है, लेकिन आज रात को ही क्या हो जाता है उसके कैंप में, जो sapper camp था वहाँ पर कनाडा की डिब्बेबंद बियर क्या हो जाती है, पहुँच जाती है। तो डिब्बेबंद जब बियर पहुँचती है तो लेखक क्या करता है देखते हैं। It also कंसाइंडेड, और यह भी एक संयोग रहा, with the visit to the camp, कि उस कैंप में भ्रमण होने लायक था, ऑफ ए रिमार्केबल ट्रूप, एक बहुत ही अच्छी मंडली का, एक बहुत ही विशिष्ट मंडली का, ऑफ इंडियंस, जो किसकी थी, भारतीयों की। तो उस कैंप में कनाडा की बियर तो आई ही, लेकिन इसके साथ साथ क्या हुआ, उस कैंप में एक भारतीय मंडली भी क्या हुई, उस दिन पहुँची। और उस मंडली का जो नेतृत्व था, लेड बाई, उसका नेतृत्व किया जा रहा था बाई ए जेंटलमैन, एक बहुत ही सज्जन व्यक्ति के द्वारा, नॉन एज प्रोफेसर राव, जिसका क्या नाम था, प्रोफेसर राव। तो उस sapper camp में जो भारतीयों की मंडली आई उसका जो लीडर था वो कौन था, प्रोफेसर राव था। अब ये प्रोफेसर राव कौन है, हु वर सेड, जिन लोगों के बारे में ये कहा जाता था, टू परफॉर्म अमेजिंग फीट्स, कि वो क्या करते हैं, बहुत ही आश्चर्यजनक और बहुत ही अजीबोगरीब क्या करते हैं, कारनामे करते हैं। ऑफ स्ट्रेंथ, जो कारनामे किससे संबंधित होते हैं, शारीरिक शक्ति से। तो जो मंडली आने वाली थी वो एक कोई शारीरिक करतब वहाँ पे दिखाने वाली थी। एंटरटेनमेंट, मनोरंजन, एट द कैंप, उस कैंप में वाज प्रैक्टिकली, व्यावहारिक रूप से नॉन एग्जिस्टेंट, क्या नहीं था वहाँ पे, अस्तित्व में नहीं था एट दैट टाइम, उस समय। तो उस कैंप में नॉर्मली वहाँ पे किसी प्रकार का कोई मनोरंजन नहीं होता था। एंड देयरफॉर, और इसीलिए दिस शो, ये जो मनोरंजन का कार्यक्रम होने वाला था, which had been led on, जिसकी व्यवस्था की गई थी बाय द वेलफेयर ऑफिसर, उस कल्याण विभाग के अधिकारी द्वारा, वाज समथिंग, वो कोई ऐसी कार्य था, ऐसी घटना थी, नॉट टू बी मिस्ड, जिसे हम क्या नहीं करना चाहते थे, मिस करना नहीं चाहते थे। लेखक कहता है कि कैंप में किसी प्रकार का मनोरंजन नहीं होता था, लेकिन आज भारतीयों द्वारा ये जो मनोरंजन के कार्यक्रम किए जा रहे हैं ये करवाए गए थे वेलफेयर ऑफिसर के द्वारा, कल्याण अधिकारी के द्वारा। ये कार्यक्रम ऐसे थे जिन्हें हम क्या नहीं करना चाहते थे, मिस करना नहीं चाहते थे। इसका कारण था कि वहाँ पे और कोई प्रोग्राम नहीं होता था। सो, इसीलिए आफ्टर हैविंग सेलिब्रेटेड, मनोरंजन करने के बाद में, आनंद मनाने के बाद में, वेल, बहुत अच्छी तरह से, but not all that wisely, लेकिन बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से कहूँ तो उतना अच्छी तरह से भी नहीं। We went along to watch it, हम उन लोगों के कार्यक्रम को देखने के लिए, उनके कर्तव्यों को देखने के लिए क्या हो जाते हैं, चले जाते हैं। तो वो वहाँ उन लोगों का कार्यक्रम देखने के लिए चले जाते हैं।
इन एक्चुअल फैक्ट, यदि वास्तविक बात कही जाए, we went along with the intention, intention का तात्पर्य इरादा, हम एक्चुअली इस इरादे से गए थे ऑफ टेकिंग द मिकी, कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे, कुछ हँसी मजाक करेंगे। बट आफ्टर ए वाइल, लेकिन जब हम वहाँ पर पहुँचे उसके थोड़ी ही देर बाद, लाइक एवरीवन एल्स there, अन्य किसी भी प्रत्येक व्यक्ति के जैसे, वी स्टैड टू वंडर, हम किस स्थिति में खड़े रहे, आश्चर्य की। लेखक कहता है कि उनका कार्यक्रम देखने के लिए हम गए, हम देखने के लिए तो इसके लिए गए थे कि हम वहाँ जाकर थोड़ा बहुत कोई हँसी मजाक करेंगे, लेकिन कुछ ही समय के बाद वो क्या हो जाते हैं, आश्चर्य से, अ, प्रभावित हो जाते हैं। अब लेखक वहाँ आश्चर्य से प्रभावित क्यों होता है, क्या इसका कारण था, आइए जानते हैं। इट वाज ट्रूली, ये वास्तव में एन अमेजिंग परफॉर्मेंस, एक बहुत ही आश्चर्यजनक और शानदार क्या थी, प्रस्तुति थी। व्हेन वी अराइव्ड, जब हम पहुँचे, द प्रोफेसर, वो जो प्रोफेसर राव था जिसके बारे में अभी आपको बताया गया था, जो उनका लीडर था, हु लुक्ड नथिंग, जो नहीं लग रहा था, लाइक ए स्ट्रॉन्ग मैन, एक मजबूत या बहादुर आदमी की तरह। तो जो प्रोफेसर था वो कोई स्ट्रॉन्ग मैन नहीं था एक्चुअली, ऐसा नहीं लग रहा था। हैड जस्ट कॉल्ड, उसने अभी अभी बुलाया, फॉर ट्वेल्व वॉलेंटियर्स, बारह स्वयंसेवकों को, फ्रॉम द क्राउड और ऑडियंस, उन श्रोतागणों में से, हुज टास्क, जिन लोगों का कार्य, इट वाज, यह था, टू बैंड, की वो मोड़ देंगे, एन आयरन बार, एक लोहे की राड को या सरिये को, अराउंड हिज नेक, उसके गर्दन के चारों ओर। तो प्रोफेसर राव ने क्या किया, जो भीड़ बैठी थी, जो श्रोतागण बैठे थे, दर्शक बैठे थे, उनमें से बारह लोगों को बुलाया और उन बारह लोगों को बुलाकर क्या कहा, एक रॉड पड़ी थी बहुत बड़ी, ठीक है ना, तो उस बड़ी सी रॉड को उन बारह लोगों को पकड़ने के लिए कहा और ये कहा कि मेरी ये जो गर्दन है उसके चारों ओर क्या कर दो, इस रॉड को मोड़ दो। ये बात किसने कही है, प्रोफेसर राव ने। किनसे, उन लोगों से, बारह लोगों से जो वहाँ पर बैठे थे या जिनको उन, अ, उन्होंने बुलाया था। द आयरन बार, वो जो लोहे की रॉड थी, provided from the camp store, जो कैंप के स्टोर से ली गई थी, वाज अबाउट ट्वेल्व फीट लॉन्ग, लगभग कितने फीट की थी, लगभग बारह फीट की। तो बारह फीट के जो लंबी रॉड थी वो वहाँ लाई गई। And the professor had held it, और प्रोफेसर ने वो जो रॉड थी वो रख ली हॉरिजेंटली, क्षितिजाकार या आड़ी जिसे आप कह सकते हैं, with the middle of it, जबकि उस रोड का जो मध्य भाग था प्रेस्ड अगेंस्ट हिज थ्रॉट, वो उसके गले के ऊपर क्या था, रखा हुआ था। तो रोड का जो मध्य भाग था उस प्रोफेसर के गले पे रखा हुआ था और उसने गले पर रखकर उन लोगों को कहा कि तुम अब क्या करो, इस रॉड को मोड़ो। ये बात किसने कही है, प्रोफेसर ने, जो लेखक को किसी प्रकार से कोई ज़्यादा मजबूत या बहादुर व्यक्ति नहीं लग रहा था।
ही देन अरेंज्ड, तब उसने व्यवस्थित किए द वॉलेंटियर्स, उन स्वयं सेवकों को, six on either side of him, अपने दोनों तरफ छः छः। तो बारह लोगों को उसने बुलाया, तो अपने दोनों तरफ छः छः लोगों को उसने क्या कर दिया, दोनों तरफ खड़ा कर दिया। ऑन प्रोफेसर्स सिग्नल, और जब उस प्रोफेसर ने संकेत दिया, सिग्नल दिया, द वॉलेंटियर्स, उन स्वयं सेवकों ने बिगान टू पुश, धक्का मारना शुरू कर दिया, विद ऑल देयर माइट, अपनी पूरी शक्ति से। तो छः छः लोग जो दोनों तरफ थे उन लोगों ने उस रॉड को धक्का मारना शुरू कर दिया अपनी पूरी ताकत से। माइट का तात्पर्य यहाँ पे ताकत है। एंड द आयरन बार, और जो लोहे की रॉड थी, was bent into U shape, वो क्या हो गई, यू शेप में क्या हो गई, बदल गई, अराउंड हिज नेक, उसके गले के चारों ओर। तो पहले जो रॉड थी जो सीधी थी वो अब क्या हो जाती है, उसके गले के चारों ओर ऐसे क्या हो जाती है, घूम जाती है। जो छः छः लोग थे वो ऐसी दोनों तरफ थे, वो क्या करते हैं, ऐसे इनको क्या कर देते हैं, रॉड को घुमा देते हैं। तो वो एक सामान्य सा दिखने वाला प्रोफेसर राव जो ज़्यादा बहादुर नहीं लग रहा था, अपनी गले की ताकत से क्या कर देता है, उस रॉड को मोड़ देता है। ये अपने आप में बहुत ही आश्चर्यजनक क्या था, कारनामा था। अदर फीट्स फॉलोड, इसके बाद में और कारनामे भी हमें देखने को मिले। But the professor's closing act, लेकिन प्रोफेसर का जो अंतिम कार्य था, कारनामा था, वाज अनफॉरगेटेबल, वो कैसा था, ए, अविस्मरणीय, जिसे हम कभी क्या नहीं कर पाएंगे, भूल नहीं पाएंगे। तो देखते हैं प्रोफेसर ने ऐसा क्या किया है। एंड बिफोर ही परफॉर्म्ड, और जबकि उसने ऐसा किया, उस कारनामे को किया, द वेलफेयर ऑफिसर, हमारा जो कल्याण अधिकारी था, अनाउंस्ड, उसने ये घोषणा की, दैट ऑन हिज इंसिस्टेंस, कि उसकी जिद पर, द प्रोफेसर हैड साइंड, उस प्रोफेसर ने हस्ताक्षर किए हैं, ए डॉक्यूमेंट, एक ऐसे प्रपत्र पर, टू द इफेक्ट, जिसका यह प्रभाव है, दैट इफ एनीथिंग हैपेंड, कि यदि कुछ भी हो जाए, टू हिम, उस प्रोफेसर को, यदि उस प्रोफेसर को कुछ भी होगा, द ब्रिटिश आर्मी, ब्रिटिश जो आर्मी है, सेना है, कुड इन नो वे, किसी भी प्रकार से बी हेल्ड रेस्पॉन्सिबल, क्या नहीं होगी, उसके लिए जिम्मेदार नहीं होगी। तो वो जो प्रोफेसर था कोई ऐसा कारनामा करने वाला था जिससे कि हो सकता है उसकी जान भी चली जाए, तो वहाँ के अधिकारी ने उससे पहले ही एक, आ, सिग्नेचर करवा लिया, एग्रीमेंट करवा लिया कि यदि तुम्हें कुछ भी होगा तो उसके लिए हमारा जो कैंप है वो किसी प्रकार से क्या नहीं होगा, जिम्मेदार नहीं होगा। It was only on this terms, terms का तात्पर्य शर्तें, इसी शर्त के ऊपर दैट द प्रोफेसर, वो प्रोफेसर जो था, वाज अलाउड, उसे अनुमति दी गई, to perform his closing act, उस अंतिम अपने कारनामे को दिखाने की। तो जब उसने ये कहा कि ठीक है मुझे कुछ भी होगा तो आपकी सरकार या आपकी सेना इसके लिए जिम्मेदार नहीं होगी, तब ही वहाँ पर क्या किया गया, उस प्रोफेसर को वो कार्य करने की इजाज़त दी गई।
अब देखते हैं प्रोफेसर ऐसा क्या करता है जिससे उसकी जान भी जा सकती है। A five ton army truck, एक पाँच हज़ार किलो का आर्मी का ट्रक वाज then driven, उसे चलाकर ले जाया गया into the centre of the circle, उस गोलाकार क्षेत्र के बीच में, फॉर्म्ड बाय द ऑडियंस, जो किसने बना रखा था, दर्शकों ने। तो दर्शक बैठे थे चारों तरफ ऐसे, तो उन दर्शकों के बीच में क्या किया गया, ट्रक को ले जाकर क्या कर दिया गया, रोक दिया गया। Which was the only stage, यही वह मंच था, द प्रोफेसर यूज्ड, जो कौन उपयोग करना चाह रहा था, प्रोफेसर। प्रोफेसर के लिए यही मंच था, यही जगह थी। ही लेड, ही ले डाउन, वो नीचे लेट गया, अंडर द ट्रक, उस ट्रक के नीचे, सो that जिससे कि हिज चेस्ट, उसकी जो छाती है, वाज इन लाइन, वो बिल्कुल सिद्ध में आ जाए, with one of the rear wheels, उन पीछे के टायरों के, पहियों के, and on old railway sleeper, और एक पुराना रेलवे का फंटा लकड़ी का, वाज प्लेस्ड, रख दिया गया, अलोंग साइड हिज चेस्ट, उसके छाती से लगाकर, टू फॉर्म, जिससे ए क्रूड रैंप, एक ढलान बन जाए, अप विच, जिसके ऊपर the truck could be driven, क्या किया जा सके, ट्रक को चलाया जा सके। तो हुआ ऐसा कि यहाँ पे तो, यहाँ पे तो प्रोफेसर राव क्या हो जाते हैं, सो जाते हैं, और इधर क्या होता है, ये उनकी छाती है, उस छाती के ऊपर से एक लकड़ी का फंटा ढलान के रूप में क्या कर दिया जाता है, यहाँ पे लगा दिया जाता है। और जो ट्रक था वो ट्रक क्या किया जाता है, ट्रक का जो टायर था वो टायर इस प्रकार से ट्रक के साथ आगे जाता है, और शायद ट्रक का जो टायर है वो प्रोफेसर के चेस्ट के ऊपर से क्या हो जाता है, शायद गुजर जाता है, शायद ऐसा ही वो करने वाले हैं। तो इस प्रकार की योजना वो क्या कर लेते हैं, प्रोफेसर वहाँ पर उस भीड़ के बीच में जो जगह है वहाँ पर बना लेते हैं। देखते हैं क्या होने वाला है। The truck was then driven, तब उस ट्रक को चलाया गया क्विकली, बहुत ही तेजी से, फॉरवर्ड, आगे की तरफ, सो दैट, जिससे कि द रियर व्हील, पीछे का जो पहिया है, went up the railway sleeper, किसके ऊपर चढ़ जाए, उस रेलवे के फंटे के ऊपर, and crossed, and cross the professor's chest, और किसको क्रॉस कर जाए, उस प्रोफेसर की छाती को। ये ठीक वैसा ही है जैसा मैंने आपको अभी क्या किया है, बताया है। तो ऐसी ही व्यवस्था वो करते हैं। As simple and as crude as that, ये जो कार्य था ये उतना ही सामान्य और उतना ही पुराना या पुरातन सभ्यता का क्या हो रहा था, लग रहा था।
The back of the truck, उस ट्रक का जो बैक था, पीछे का जो हिस्सा था, इंसिडेंटली संयोगवश, कंटेंट एज मैनी मैन, उतने लोगों को अंदर लिए हुए था, as could possibly crowd into it, जो उसमें क्या हो सकते हैं, जाकर भर सकते हैं। तो ट्रक को अपनी छाती पे से उसने निकाल दिया उस क्रूड, उस फंटे की सहायता से, लेकिन इसके अलावा भी एक बात ऐसी थी कि उस ट्रक का जो पीछे का जो हिस्सा था, ट्रक का जो पीछे का जो हिस्सा था, उस ट्रक के हिस्से में बहुत सारे लोग भी क्या थे, भरे हुए थे। इसका तात्पर्य पाँच हज़ार किलो तो वजन उस ट्रक का है, जबकि इसमें जो भरे हुए लोग हैं उनका वजन क्या था, उसके अतिरिक्त था। तो इस प्रकार से इतने सारे वजन को वो अपने छाती पे से क्या कर देता है, निकाल देता है। ये अपने आप में क्या था, बहुत ही अविश्वसनीय था। अब देखते हैं आगे कौन सा करतब दिखाने वाले हैं वो। देयर वाज अनदर इंडियन, वहाँ पर एक दूसरा भारतीय और था, विद द प्रोफेसर, उस प्रोफेसर के साथ, एंड his troop, और उसका जो दल था, हु टुक नो पार्ट, जिसने कोई हिस्सा नहीं लिया, in the strong man's act, उस बहादुरी वाले करतब में। तो एक आदमी, एक भारतीय और था, उसके कुछ साथी थे, उन्होंने अभी तक किसी भी बहादुरी के कार्य में क्या नहीं लिया है, भाग नहीं लिया है। तो फिर उसने क्या किया, but spend the entire time, उसने तो अपना सारा समय क्या कर दिया है, बिता दिया है। क्या करने में, डिगिंग ए सैलो ट्रेंच, एक थोड़ी बहुत गहरी, हल्की सी गहरी एक खाई खोदने में, अबाउट टेन फीट लॉन्ग, जो दस फीट तो लंबी थी, एंड टू और थ्री फीट वाइड, और दो से तीन फीट क्या थी, चौड़ी थी। तो उस एक आदमी ऐसा था जिसने कुछ नहीं किया, सारा दिन क्या किया है देखते हैं। उसने दस फीट लंबी तो क्या किया है, एक खाई खोद ली है, दस फीट तो लंबाई और दो से तीन फीट लगभग क्या किया उसने, चौड़ाई की क्या की है, एक खाई ऐसे क्या कर ली है, खोद ली है, जो क्या नहीं थी, कोई ज़्यादा गहरी नहीं थी। अब खाई से वो क्या करना चाहता है, बाय द टाइम, उस समय द प्रोफेसर हैड फिनिश्ड, जब प्रोफेसर ने खत्म कर लिया था हिज एक्ट, अपना कार्य, ट्रक वाला जो कार्य है जब उन्होंने खत्म किया, दिस ट्रेंच, ये जो खाई थी, हैड बीन फिल्ड, उसे भर दिया गया, विद रेड हॉट कॉयल्स, गर्म, बिल्कुल गर्मा गर्म लाल लाल कोयलों से, फ्रॉम द कुक हाउस, जो रसोई घर से क्या किए गए थे, लाए गए थे। लाल कोयलों का तात्पर्य जले हुए कोयलों को क्या कर दिया गया, उस खाई में डाल दिया गया जो वहां की रसोई से लाए गए थे। There was no funny business, ऐसा कोई मजाकपूर्ण कार्य मुझे नहीं लग रहा था, अबाउट द फायर ट्रेंच, उस आग से भरी हुई उस खाई से संबंधित इधर बिल्कुल भी। मुझे उस खाई को देखकर ऐसा कोई मजाकपूर्ण का विचार मेरे मस्तिष्क में नहीं आया। तो फिर क्या हुआ, वी गैदर्ड, हम इकट्ठे हो गए, अराउंड इट, उस खाई के चारों ओर। तो हम जितने भी साथी थे वो उस खाई के चारों ओर इकट्ठे हो गए। And the heat from it, और उस खाई में से जो गर्मी निकल रही थी, इट वाज इंटेंस, वो बहुत ही ज़्यादा तेज थी, क्योंकि अंदर कोयले थे गर्म, तो उनसे निश्चित रूप से गर्मी निकल रही होगी।
दिस इंडियन, ये जो भारतीय था, रेदर एन एल्डरली जेंटलमैन, ये एक वृद्ध मुझे सज्जन पुरुष लगा। देन स्टूड, वो आदमी तब खड़ा होता है, एट वन एंड, एक तरफ ऑफ द ट्रेंच, उस खाई के। तो वो बूढ़ा आदमी जो था, जो खाई खोद रहा था, अब उसका काम पूरा हो गया, तो वो एक खाई के एक तरफ जाकर क्या हो जाता है, खड़ा हो जाता है। और क्या करता है, स्प्लैश्ड वाटर, उसने पानी छिड़का, from a nearby bucket, एक पास ही की बाल्टी में से, ओवर हिज फीट, अपने पैरों पर, बेयर फीट, अपने नंगे पैरों पर। अपने नंगे पैरों पर वो आदमी एक उस खाई के एक तरफ खड़ा होता है, जाकर अपने पैरों पर, खुद के पैरों पर एक बाल्टी के पानी में से क्या करता है, अपने पैरों पर छिड़काव करता है। और छिड़काव करने के बाद में क्या करता है, एंड देन प्रोसीडेड, और तब उसने वह आगे बढ़ता है, टू वॉक, चलने के लिए, over the red hot coals, उन लाल लाल और बहुत ही गर्म कोयलों के ऊपर, अलोंग द हॉल लेंथ, उस पूरी लंबाई में, ऑफ द ट्रेंच, जो किसकी थी, उस खाई की। तो वो जो बूढ़ा आदमी है वो उस खाई के, जो कि दस बाई लगभग दो या तीन की थी, एक तरफ खड़ा हो जाता है और अपने पैरों पर क्या करता है, वो जो बाल्टी थी उससे पानी गिराता है, पैरों को धोता है, और उस ट्रेंच में जो कोयले थे जगह जगह लाल लाल, उन कोयलों के ऊपर क्या करता है, वो चलने लग जाता है। तो चलता है तो क्या उसके पैर जलते हैं, देखते हैं। इट वाज, यह था, एन इनक्रेडिबल स्पेक्टिकल, एक बहुत ही अविश्वसनीय दृश्य। मुझे अपनी आंखों पर क्या नहीं हो रहा था, विश्वास नहीं हो रहा था। वी कुड सी, हम देख रहे थे, द लो फ्लेम्स, कि वो जो धीमी धीमी जो लपटें थी, from the red hot coals, उन लाल और गर्म कोयलों से निकल रही थी, licking around his bare feet, वो उसके नंगे पैरों को क्या हो रही थी, लिपट रही थी। तो जो कोयलों की जो आग थी वो उस आदमी के पैरों से क्या हो रही थी, लप-, लिपट रही थी या टच हो रही थी। एज ही स्लोली वॉक्ड, जब वो धीरे धीरे चल रहा था, to the end of the trench, उस खाई के दूसरी तरफ। तो जब वो आदमी दूसरी तरफ जा रहा था तो उसके जो पैर हैं जो उस, उन कोयलों के ऊपर है, वहाँ से आग उनको पैरों को क्या हो रही थी, टच हो रही थी। व्हेन ही रीच्ड इट, जब वो उस दूसरी तरफ पहुंच जाता है, एज इफ, जैसे कि नॉट सेटिस्फाइड, जैसे वो अपने उस कार्य से संतुष्ट नहीं हुआ हो, ही टर्न्ड अराउंड, वो वापस घूमता है, and walked back to the same way, और उसी रास्ते पर क्या हो जाता है, वो वापस आ जाता है। लेखक आपको कहना चाह रहे हैं कि ये जो, अ, ड्रे-, अ, ट्रेंच थी, अ, वो व्यक्ति यहाँ से शुरू करता है कोयलों पर चलना, वापस चला जाता है यहाँ तक, लेकिन संतुष्ट नहीं हुआ, फिर क्या हो जाता है, एक बार अपनी जगह वापस क्या हो जाता है, उसी रास्ते पर वापस आ जाता है।
ही देन स्क्वेटेड डाउन, तब वो पालथी बनाकर नीचे बैठ गया, ऑन द ग्राउंड ज़मीन पर, गेस्चर्ड टू हिज फीट, और अपने पैरों की तरफ वो इशारा करता है, एंड इनवाइटेड अस, और हमें आमंत्रित करता है, टू इंस्पेक्ट दैम, कि आकर मेरे पैरों को क्या करो, चेक करो। तो खाई के दूसरी तरफ जाकर वापस आ जाता है, ज़मीन पर बैठता है और वहाँ खड़े लोगों से आकर, आ, इशारा करते हुए कहता है कि आओ और मेरे पैरों को चेक करो कि क्या मेरे पैरों से, आ, सॉरी, जो, आ, कोयले वगैरह हैं, क्या उनसे मेरे पैरों को कोई क्षति हुई है, क्या कोई नुकसान हुआ है। वी डिड, हमने ऐसा ही किया, उसके पैरों की जांच पड़ताल की। And there was not so much, वहाँ पर तो इतना सा भी नहीं था, क्या नहीं था, ए ब्लिस्टर, एक फफोला भी, एनीवेयर कहीं भी, टू बी सीन, जिसे हम क्या कर सकें, देख सकें। तो वो इतनी देर आग पर चलकर आया, लेकिन उसके पैरों पर एक आग से बना हुआ फफोला भी क्या नहीं हुआ, हमें नज़र नहीं आया। आई हैड पुश्ड फॉरवर्ड, मैं आगे बढ़ा, थ्रो द क्राउड, उस भीड़ में से, to get a closer look, पास ही से उस आदमी को देखने के लिए, एट हिज अमेजिंग कैरेक्टर, उसके आश्चर्यजनक उस, अ, चरित्र के, उस आदमी के पैरों को। तो लेखक उस भीड़ में से आगे बढ़ता हुआ उस आदमी के पास पहुंचता है उसके पैरों को देखने के लिए। And as I knelt down, और लेकिन मैं जैसे ही नीचे झुका, बिसाइड हिम, उसके पास में जैसे ही घुटनों के बल बैठा, आई फेल्ट समथिंग, मुझे कोई चीज़ महसूस हुई, थ्रस्ट इनटू माई हैंड, जो मेरे हाथों में क्या कर दी गई, ठूंस दी गई। लेखक जैसे ही उस आदमी के पास जाकर बैठता है तो लेखक को महसूस हुआ कि उसके हाथ में कोई चीज़ आई है, किसी ने दी है। अब वो चीज़ क्या थी जो लेखक के हाथ में आई है? इट वाज ए हैंडकरचीफ, ये अपने आप में एक वो रुमाल थी। एंड इट वाज देन, और ये उस समय की बात है, that I recognise, recognised him, कि मैंने उस आदमी को क्या कर लिया, पहचान लिया। तो लेखक जब उस आदमी के पैरों को देखने के लिए जब नीचे झुकता है तो उसके हाथ में क्या आ जाती है, एक रुमाल आ जाती है। जब उसने उस रुमाल को देखा तो उसे महसूस हुआ कि ये तो वही रुमाल थी जो उसने पहले दिन क्या की थी, उस आदमी को दी थी। उस आदमी को किसको, उस बूढ़े आदमी को जिसको उसने क्या किया था, उन लोगों से, टू एंग्लो इंडियन लोगों से मारपीट से बचते हुए क्या किया था, उसको बचाया था। तो इस प्रकार से वो लेखक उस आदमी से वापस क्या हो जाता है, मिल जाता है। तो ये आपके इस लेसन का सेकंड पार्ट है, थोड़ा लंबा लेसन है, अ, पूरा लेसन इस सेकंड पार्ट में नहीं हो पाएगा, तो नेक्स्ट पार्ट में फिर देखते हैं एक बार इसे। आज अब की बार, अ, थर्ड पार्ट में इसे कंप्लीट करेंगे। अ, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।